जोदपूर पुलिस ने क्रशी विभाग में कारे रत एएओ की हत्याकान का पुलिस ने शुकरुवार को राजस्थान की जोदपूर पुलिस ने खुलासा किया है इस मामले में पुलिस ने मरतक की पतनी सहीत दो सालिया और उनके एक परीचित को गिरस्तार किया है इस पूरे हत्याकान की मास्टरमाइंड मरतक की पत्नी ही निकली नागुर जुले के खाकड़की में रहने वाले क्रशी विभाग में कारयरत A.A.O की हत्याकान का पुलिस ने आखिरकार खुलासा कर ही दिया पुलिस ने बताया कि पत्नी के समलेंगी क्रिष्टे होने की वज़े से पत्ती पत्नी के बीज अक्सार मनमुटाउरिया रहता था हत्या के बाद शव के घर के बातरूम में टुकड़े किये गए और फिर केरी बैगों में हाथ पैर डाल का सिवर लाइन में बहा दिये गए पुरी वार्दात को एक किराए के मकान में अंजाम दिया गया पुलिस उपायुक्त धर्मेंदर सिंग यादाउने बताया कि नागोर जिले के खाकड़की के रहने वाले चरंड सिंग और फोसुशील जाट की हत्या के वाद शव के टुकड़े कर उन्हें सिवर लाइन में बहा दिये गए थे मंगलवार को जोधपूर के बानाड सिच सिवरेश ट्रीटमेंट प्लान्ट में दो बैग बह कर आए थे एक में हाथ पैर और दूसरे में सिर मिला था उसी दिन देर राज को मरतक की पहचान कर ली गई इसके बाद अतिरिक्त पुलिस आयूक्त भाग्चन मीना, SACP, मंडोर राजेंद प्रसाद दिवाकर बनाड थानाधीकारी, अशोक, आंजना के सुपरवीजन में तफ्तीश आरम करते हुए साक्षा जुटाए गए गहन परताल के बाद सामने आया कि इस हत्याकान में मरतक की पत्नी सीमा, साली, प्रियंका और बविता और उनका एक पारिचित भीयाराम शामिल था इने चारों को पुलिस ने गिरफतार कर लिया पुलिस उपायुक्त धर्मेंद्र सिंग यादो के अनुसार पूरू में पता लगा था कि चूने भट्टे का विवाद हो सकता है मगर जैसे जैसे लोगों से पुष्टाच की गई तो मालूम चला कि सीमा और चरण सिंग उर्फ सुशिल जाट में मन मुटाओ था इनके शाधी साल 2013 में हो गई थी मगर मुकलावा नहीं हो पाया था फिर चरण सिंग सीमा पर कुछ बातों को लेकर दबाओ बनाने लगा मगर सीमा शाट्य दिमाग वाली थी वह संभावत है संभलेंगिंग का शिकार थी इसके लिए वह पती चरण से छुटकारा पाहना चाहती थी इस पर उसने 10 अगस्त को पती चरण सिंग और फुशिल को फोन कर बुलाया बनाड इस्तित एक किराए के मकान पर इन दोनों ने उसे पहले जूस के साथ नीन की गोलिया खिला दी इसे नीन दाने के बाद उसका अगला घोट दिया गया फिर बातरूम में ले जाकर शेव के टुकडे टुकडे कर दो कैरी बैगों में हाथ वे पैर और सिर डाल कर बनाड के नांदडे से सिवरेज ट्रीटमेंट प्लांट भी बहा दिया पुलिस ने मिले केरी बैगों से पता लगाया कि ये बैग मेड़ता सिर टिक लाके से खरीदे गए है पुलिस को सुराग हत लगा पर सिर सिर डीव कैमरे खंगा ले गए जिस पर पुलिस सुराग ढूंडते हुए हत्यारों तक पहुंची सालियों का एक परिचित भी अराम जो की मल्टी नेशनलन कमपनी में काम करता है उसका भी एक सहीयोग लिया गया है तो भी पुलिस उपायुक्त यादव के अनुसार इन लोगों ने शरीर के कुछ टुकडे बहा दिये फिर धड़ वाला हिसा मंडूर के एक इलाके में फैक दिया जिसका अभी पता लगाया जा रहा है